आज हम बनाने जा रहे हैं वेट लोस रोटी और ये है एक कप गेहूं का आटा और ये लिया है हमने 90 ग्राम सोया चंक्स जिनको पीस लिया है मिक्सी में और ये एक कप है कद्दू ये जो कद्दू आता है ना पेठा ये देखे इस टाइब का इसको हमने छील लिया है फिर इसके ये बीज निकाल दी है है। आप ग्राइन करेंगे आप चाहीं तो सब्सक्राइब कर Lawrence अब ये देखेये अगर आप केवल गेहों की रोटी बना रहे हैं और उसमें आपको बच्चों को कद्दू या लॉकी या कुछ इस तरह से देना है तो पीस कर आप उसे दे सकते हैं अब हम डार लेंगे इसमें थोड़ा सा नमक और पहले हम इसको बिना पानी के ही मिक्स करने कोशिश करेंगे कि पानी कितना चाहिए वह हमें इसको पूरा अच्छे से मिलाने के बाद ही देखना है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक किजे शेर किजे पने फैमिले फ्रेंड्स में बैल आइकन प्रेस किजे ताकि मेरी लेटेस अब्डेट्स आप तक वह सकें यह देखे जब इस तरह से हम मिक्स कर लेने इसको सारा तब फिर हम इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर गुटना है जिस मिक्सी में से हमने यह निकाला है ना पीसा था उसी मिक्सी में हम इस तरह से थोड़ा सा पानी डाल के इसको निकाल लेंगे और थोड़ा थोड़ा गुथेंगे soft dough लगाएंगे इसका देखिए इस तरह से इसको हम mix कर लेंगे soft dough लगा लेंगे इसका और लग जाता है आसानी से देखिए कुछ इस type का यह हो जाता है इसको थोड़ा सा हम और करके नीड करके इसको 10 मिनट के लिए rest होने के लिए रखेंगे और यह मैं आपको जादा है छे रोटी के लिए है तो आप जब भी जितनी quantity में बनाना चाहें उसी से उसी तरह से इसका portion ले सकते हैं आटा रखे वे हमें 10 मिनट हो गई है अब हम हमने कोई आयल वगएर इस पर नहीं लगाया है क्योंकि हम यह weight loss रोटी बना रहे हैं तो जब 6 आपको बनानी है न क्योंकि measurement करके बनानी है तो 6 रोटी में ऐसे आप 6 पहले लोईयां तोड़ लेंगे बराबर तो अभी तुम्हें आपको ऐसे करके बता रही हूं तो पहले हमने इसको ऐसे लोईय बना ली है इसकी थोड़ा सा सूखे आटे में डस्ट करेंगे इसको और आसानी से बन जाती है थोड़ इसी उतनी स्मूध नहीं बनती जितनी गेहूं के आटे की बनती है पर बन जाती है अगर आप उछ हेल्दी खाना चाते हैं तो मेहनत करनी पड़ती है यह देखे और इसको हमें बहुत पतला नहीं बनाना है ना पतला न ज्यादा मोटा यह देखे कितने आसानी से क्योंकि हमने सब कुछ पीस के डाला है ना तो यह आसानी से बन रही है रोटी अब हम इसको डालेंगे तबे पर तबा अलरेडी हमने गर्म कर तो रोटी के सिखने की करते हैं इंतजार रोटी को पलट लेते हैं देखे अच्छे से हां से सिख गई है पीछी तरफ से भी सिखने देंगे हां गैस आपको medium to low रखनी है ताकि क्या है जले नहीं रोटी अंदर से अच्छे से पक जाए क्योंकि अगर आप हाई फ्लेम पर से अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीज़े शेर कीज़े अपने फैमिली फ्रेंज में पहले एकन प्रेस कीज़े ताकि मेरी लेटेस्ट अप्टेट्स आप तक हो सके किनारे भी अच्छे से शेक लेंगे आपने इसका पराठा भी बना सकते हैं और यह रोटी बहुत कम फूलती है और आज मेरी वीडियो बनाते वे रोटी फूल गी है आप इसको दही के साथ खाईए सबजी के साथ खाईए बहुत ही बढ़िया है आप चाहें तो पराठा बना कर खाईए प्रेंग बना कर अबना कर लेंगे